जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। क्या होता है कि हमारे घर में कई लोग ऐसे रहते हैं जिनको कि अपने ही घर वालों का सर नीचा होते हुए देखना काफ़ी पसंद होता है। इस समय Nupur Sharma के बयान के ऊपर काफ़ी बवाल है। उस बयान के ऊपर जिस बयान की फैक्ट चेकिंग कोई नहीं कर रहा, लेकिन बस सभी लोग उसको ये बोल रहे हैं कि भैया माफ़ी मांगो, बोल कैसे दिए, उसकी सच्चाई के ऊपर कोई भी कुछ भी नहीं बोल रहा है। हालांकि इन चीज़ों को देखते हुए भारत में कई सारे ऐसे लिबरल लोग भी हैं जो कि इस बात की खुशी मना रहे हैं कि भाई भारत को दूसरे देशों में अब नीचा दिखाया जा रहा है, खासतौर पर अरब वर्ल्ड में, जो कि एक समय पर भारत के दोस्त बताए जाते थे। मतलब जब भारत को एज अ गेस्ट OIC में आमंत्रित किया गया था तो इन्हीं लिबरलों की छाती के ऊपर सांप लौट गए थे कि भाई आखिर भारत को कैसे बुला लिया। लेकिन जब अब वही OIC आज जब भारत की आलोचना कर रहा है तो इनको बड़ा मज़ा आ रहा है। ऐसे में मतलब समझ में नहीं आता कि ये आखिर देश से चाहते क्या हैं। खैर, अब ऐसे में ही कुछ लोगों ने कहना शुरू कर दिया भैया कि Vladimir Putin का भी बयान आ गया है कि ये जो भी कुछ कहा जा रहा है ये सब कुछ सरासर गलत कहा जा रहा है। आपको एग्जैक्ट शब्दों में बताऊं कि क्या कुछ वायरल करने की कोशिश की जा रही है, तो हैंड एफ क्यू नाम से ट्विटर हैंडल है, इन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा, Can people, companies and countries afford to anger 1.5 billion Muslims just because they chose to express their intolerance loudly and physically? इसे लिखते हुए उन्होंने Putin का एक बयान साझा किया जिसमें कि लिखा है कि insults to the Prophet Muhammad are a violation of religious freedom and the violation of the sacred feelings of people who profess Islam. मतलब कि जो भी लोग ऐसी बयानबाजी कर रहे हैं वो सभी लोग मुसलमानों के साथ गलत कर रहे हैं और उनकी भावनाओं को आहत कर रहे हैं। अब फैलाया ही इस तरीके से जा रहा है बयान जैसे ये भारत के संदर्भ में Putin ने दिया हो, क्योंकि यूक्रेन और रूस में जो युद्ध चल रहा है उसके संदर्भ में ये चीज़ देखी गई कि भारत रूस के साथ बिल्कुल कंधे से कंधा मिला के खड़ा रहा। अब ऐसे में जबकि भारत के ऊपर काफ़ी ज़्यादा दबाव बनाया जा रहा है, अगर रूस की तरफ से भी ऐसा ही कोई सा बयान आ जाता है तो जाहिर सी बात है वो बिल्कुल आखिरी कील की तरह भी साबित हो सकता है। तो Putin के इस बयान को कुछ इसी तरीके से फैलाया भी जा रहा है। लेकिन मैं आपको बता दूं जानकारी के लिए कि ये जो बयान जो है ये Vladimir Putin का ज़रूर है, लेकिन ये बयान दिसंबर 2021 का है जो कि Putin ने फ्रांस के संदर्भ में दिया था, ना कि भारत के संदर्भ में। लेकिन बात वही है कि कई सारे बुद्धिजीवी Putin की तरफ से आए इस बयान को देखकर इतना खुश हो गए कि उन्होंने फिर उसके आगे पीछे कुछ देखा ही नहीं कि इस बयान की सच्चाई क्या हो सकती है या क्या नहीं। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताएं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।